हेलो गाइस, आज हमारे पास एम एक सौ पच्चीस जो कि एम बारह हैंडसेट है और ये नो रेस्पॉन्स में है। अगर आप चार्जिंग में लगाएंगे या डी सी सी ऑन करेंगे, सिक्स नंबर पोर्ट पे देख सकते हैं ज़ीरो ज़ीरो कंज्यूम कर रहा है, कोई एम्पियर कंज्यूम नहीं कर रहा है। बैटरी हमने निकाल के भी यहाँ पे लगा ली है। तो चलिए पीसीबी बाहर निकालते हैं और इसमें थोड़ा सा कूल टेस्टिंग कर लेते हैं बैटरी कनेक्टर पे, क्योंकि ये हमारा फर्स्ट स्टेप होता है। और इसमें प्रॉब्लम जो है फ्रेंड्स, आपको हम डायरेक्ट सोल्यूशन इसमें देंगे। देख सकते हैं एक तरफ जी आर आ रहा है, दूसरी तरफ ओ एल, और लाइन हमारी सही है, कोई शॉर्टिंग नहीं है। बैटरी कनेक्टर हमारा कोई शॉर्टिंग नहीं है। अभी हमको ये शील्ड निकालना होगा, इसके अंदर ही हमको काम करना है। और उससे पहले एक बार सारा पीसीबी आपको आई स्कैन करके या फिर कुछ कैपेसिटर्स चेक करके भी बता देते हैं, क्योंकि कई मरतबा ऐसा होता है इस हैंडसेट में पर्टिकुलर पावर एसी का फॉल्ट होता है। बट यहाँ पर कुछ लाइनें हम सीपीयू के पास भी चेक कर लेते हैं, कुछ कैपेसिटर्स, हो सकता है किसी ने सीपीयू वगैरह पे हीट मार दी हो या फिर कहीं वाटर डैमेज भी हो सकता है, क्योंकि कुछ कुछ हैंडसेट में पर्टिकुलर सेम तरीके की प्रॉब्लम आती है, तो आपको सेम सेम तरह से ही रिपेयर करना होता है। यहाँ पे फ्रेंड्स कूल टेस्टिंग करते हुए कोई हमको प्रॉब्लम नहीं मिली, वाटर डैमेज भी नहीं है, सेट एकदम फ्रेश है, साफ़ है, कोई काम किया हुआ नहीं है। बट किसी एक टेक्नीशियन के पास जाकर आया है, बट ज़्यादा उन्होंने कुछ काम किया नहीं इस पर। तो यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे पहले पावर एसी के पास की हम जो शील्ड है उसको निकालते हैं, पतरे को। उससे पहले ये कैमरे की जो प्लास्टिक की जो ये कनेक्टर्स होती हैं, इसको आपको रिमूव करना है, अदरवाइज़ ये जल जाएगी, क्योंकि अभी हम मदरबोर्ड पे काम करने वाले हैं तो यह डैमेज हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, तो कैमरा सही से बैठेंगे नहीं, फिक्स नहीं होंगे। तो चलिए सबसे पहले जो पावर एसी के ऊपर की जो शील्ड लगी हुई है, पतरा जिसे आप कहते हो, उस पतरे को निकालते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन सौ सत्तर हीट रख ली है और एयर तीन से चार के बीच में एयर रखी है। तो यहाँ पे पावर एसी के ऊपर जो पतरा है, शील्ड है, उसको रिमूव कर लेते हैं। ध्यान से काम करना है आपको। इसका मदरबोर्ड बहुत ही नाजुक पतला सा होता है, सीपीयू में भी हीट जा सकती है, तो आपको ध्यान रखना है। तो मैं यहाँ पर शील्ड रिमूव कर रहा हूँ जो पावर एसी के ऊपर है। और इस मदरबोर्ड में प्रॉब्लम क्या आती है अभी मैं आपको डायग्राम से भी समझाऊंगा। तो पहले यहाँ पर शील्ड रिमूव कर लेते हैं। वीडियो पूरा एंड तक देखिए, बीच-बीच में आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा कि प्रॉब्लम क्यों आती है इस हैंडसेट में और क्या प्रॉब्लम आती है, डायग्राम के थ्रू भी अभी बताऊंगा। तो सबसे पहले शील्ड रिमूव कर लेते हैं।
तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए आप, आपके पास जब हैंडसेट आएगा आपको इसी तरीके से काम करना है। हालांकि काफ़ी बार मैंने ये वीडियो बना दिया है, बट इस बार मैं सोचा हूँ कि इसको अच्छे से आपको बता दूँ कि करना क्या होता है इसमें। कई बार ये सेट आता है मार्केट में, घूमता है, लोग सीपीयू रिवॉल्व कर देते हैं, सॉफ्टवेयर करते हैं, हार्डवेयर में कुछ काम कर देते हैं। तो इस एम बारह मीडियाटेक चिपसेट, मीडियाटेक सीपीयू वाला हैंडसेट आपके पास आए तो सबसे पहले पावर एसी के ऊपर का ये शील्ड को रिमूव करें। आप देख सकते हैं शील्ड हमने रिमूव कर ली है। अभी हम इसमें से पावर एसी ओपन करेंगे, मतलब पावर एसी खोलेंगे। उससे पहले आपको यहाँ पे बता दूँ, थोड़ा सा ग्लू वगैरह कुछ कनेक्टर पे आ चुका है, इसको थोड़ा सा साफ़ कर देते हैं। और अभी हम चलते हैं सर्किट की ओर। तो यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ पावर एसी के पास कोई शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है। तो यहाँ पे मुझे कुछ भी शॉर्टिंग नहीं मिली, क्योंकि मुझे पता है इस हैंडसेट में जो प्रॉब्लम आती है वो पावर आईसी से आती है। तो प्रॉब्लम क्या आती है, क्या पावर आपको चेंज करना है, क्या करना है, अभी मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए, बिल्कुल स्किप ना करें।
फ्रेंड्स, एम एक सौ पच्चीस यानी एम बारह जिसे आप कहते हैं, इसमें मीडियाटेक चिपसेट होता है जैसा कि आप देख सकते हैं, और ये इसका <clears throat> एम सी लगा है यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, इसमें होता क्या है प्रॉब्लम मैं आपको बता दूं। इसका जो पावर एसी है M T six three five seven C R V. तो इसमें होता है क्या फ्रेंड्स, इसकी जो ये नोस्कट पॉइंट है, इसके लास्ट वाला पॉइंट यहाँ पर ये जो दो डॉट दिख रहे हैं, यहाँ से एक डॉट होता है नीचे, जिसमें हम एक कैमियो के नाम से, यहाँ पे मैं आपको इसके बिटमैप में भी बता देता हूँ। यहाँ पे लास्ट में अगर आप आएंगे तो इसका ए वन पिन यहाँ पर है, तो ए सत्रह वाली पिन, मतलब ए सत्रह वाली जो पिन है यहाँ पर देख सकते हैं वी कैमियो, ये वाली पिन जो है यहाँ से टूट जाती है, डिस्कनेक्ट हो जाती है और ये आहिस्ता से हिलते रहती है इसमें, यानी प्रॉपर कनेक्ट ना होने के कारण यहाँ पर इसका वोल्टेज नहीं बनता है, और यहाँ पर वोल्टेज ना बनने के कारण यहाँ पर 1.8 का वोल्टेज बनता है और ये वोल्टेज यहाँ पर आता है, इस पिन से डिस्प्ले में आता है, ये देख सकते हैं डिस्प्ले के कनेक्टर पर। और ये पिन अगर यहाँ तक वोल्टेज नहीं पहुँचेगा तो आपका सीपीयू नो रिस्पॉन्स करेगा, बूट नहीं करेगा, डिस्प्ले पे लाइट ग्राफिक नहीं आएगी, या कभी आएगी कभी चला जाएगी। तो ये पिन को अगर आपको समझना है तो मैं यहाँ रेडमी सिक्स ए का डायग्राम खोला हूँ, same M T six three five seven C R V लगी है और ए सत्रह की जो पिन है एस एल डी ओ वाले सेक्शन में यहाँ पे मिलेगी आपको।
ए सत्रह वाली पिन, ये देख सकते हैं सी कैमियो ए सत्रह, और ये लाइन कहीं भी नहीं जाती है फ्रेंड, डिस्प्ले कनेक्टर के से होते हुए ये देख सकते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट अगर आप करेंगे, ये लाइन इन्होंने शो नहीं की है। अगर वही चीज़ अगर हम बिटमैप में अगर देखेंगे तो रेडमी सिक्स ए का ये बिटमैप है। तो यहाँ पे आपको बता दूं ये पिन जो है इसकी ए सत्रह की पिन है, ये देख सकते हैं। और इस वाले डायग्राम में अगर आप देखोगे तो ये इस तरीके से कनेक्टर पे कनेक्ट है और ये कैमरों के कनेक्टर से कनेक्ट है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं <clears throat> जो हमारा ए बारह की जो पीसीबी है, इसमें अगर आप देखोगे तो ये कनेक्टर और यहाँ से होके इनको यहाँ पर सीपीयू के नीचे कुछ कैपेसिटर्स लगे हैं, बस यहाँ तक ही ये कनेक्टेड है। और इसके बाद ये पिन ये देख सकते हैं नीचे से इस तरफ से ये सीपीयू में चली जाती है और इस साइड की जो पिन है ये वापस से एक और चार्जिंग आईसी से होते हुए यहाँ पर कनेक्ट होती है। ये नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाली पिन यहाँ पर कनेक्ट होती है। तो होता क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर इसके लूज कांटेक्ट हो जाने की वजह से यहाँ पे वोल्टेजेस ना मिलते हैं और उससे आपका सीपीयू एक्टिवेट नहीं होता है और आपका कभी ग्राफिक आएगा, कभी लाइट आएगा, कभी ब्लर हो जाएगा। तो इसका सोल्यूशन यही है कि आपको पावर आईसी को निकालना है और इस लास्ट वाले गोले को यहाँ से ये वाले डॉट से एक अच्छे से एक जंपर कर देना है और वापस से आईसी को आपको लगा देना है, जो कि हम अभी आपको बताएंगे ये पावर आईसी उठा करके इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए, बिल्कुल स्किप ना करें, ये सोल्यूशन है आपके लिए। तो मैंने यहाँ पर डायग्राम के साथ आपको बता दिया है कि ये वी कैमियो की एक लाइन है जो कि मिस हो जाती है हमारी ये वाले सेक्शन की। चलिए वीडियो पूरा एंड तक देखें, बिल्कुल स्किप ना करें।
सो फ्रेंड्स, जैसा आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमको पावर आईसी रिमूव करनी है M T six three five seven C R V. नीचे का फर्स्ट जो पिन देख रहे हैं वो यहाँ पे मूव हो रहा है, जैसे कि अभी ट्वीज़र से हमने देखा। तो यहाँ पे जो उसका बाहर आउटसाइड पे जो टीपी दिया है वहाँ से उसे जंपर कर देंगे एनसी। ये देख सकते हैं पिन हमारी अभी भी मूव हो रही है, तो उसको वहीं पे जंपर करते हैं। अब अलग से वायर लेकर जंपर करिए और यूवी ग्लू लगा देंगे अच्छे से, ताकि वो पिन कहीं पे मूव ना हो। आपको दिख रहा होगा वहाँ से वहीं पे नीचे जो टच पॉइंट है वहीं से आपको जंपर करना है और यूवी ग्लू लगा देना है। और यूवी ग्लू लगा करके पावर ऐसी जो नीचे पैड्स है उसको क्लीन कर लेते हैं, ताकि नया पावर लगाना है हमको तो एक बार में हमारा काम सक्सेस हो जाए। जब आप निकालते हो तो ऐसे पिनें बड़ी छोटी हो जाती हैं, फिर आपका सेट ऑन नहीं होता है। अच्छे से क्लीन करना है आपको।
ध्यान रखिए यूवी ग्लू लगाने के लिए थिनर को हटाना है वहाँ से। चलिए यूवी ग्लू अभी लगा देंगे हम, और यूवी ग्लू लगा करके यूवी लाइट के नीचे हमें इसे अच्छे से सुखा देना है। तो चलिए ये बाजू रख देते हैं और पावर आईसी को रिवॉल्व करते हैं। जो हमने आईसी निकाली थी उसके पिने ऊपर नीचे होती है, तो उसको पूरा सही प्रॉपर से रिवॉल्व करते हैं एक बार, और रिवॉल्व करके वापस लगाएंगे हैंडसेट में। तो वीडियो इस तरीके के और वीडियोस अगर आप अच्छे से देखना चाहते हैं डीप सोल्यूशन के साथ, तो हमारा एप्लीकेशन है प्ले स्टोर है Mobicare Solutions. तो आप हमारा ऑनलाइन कोर्स लेते हैं अगर से, तो आपको काफ़ी सारे वीडियोस जो कि प्रैक्टिकली वीडियोस रहेंगे वो फ्री ऑफ कोर्स मिलेंगे। सिक्स मंथ के लिए आपको फ्री मिलेंगे, जिसमें हंड्रेड प्लस वीडियोस मिलेंगे। DSO checking, shed shorting, leakage, dead mobile, internally tips and tricks मिलेंगे। सीपीयू रिवॉल्व हो, पावर आईसी रिवॉल्व हो, सारा कुछ बहुत ही डीप लेवल में उसमें बताया गया है। घर बैठे आप रात में एक घंटा दो घंटा दे करके वीडियोस के थ्रू सारा चीज़ सीख सकते हैं। कहीं पे जा कर के पचास साठ हज़ार रुपये देने का ज़रूरत नहीं है, आपको ओनली पंद्रह हज़ार में आपको ये कोर्स दिया जा रहा है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स पावर आईसी लगा लेते हैं। चलिए, तो यूवी ग्लू जो लगाए थे थोड़ा ब्लेड से उसको स्क्रैच कर लेते हैं ताकि जो जंपर है वो हमारा जो आईसी है उस पैड तक जाके टच हो, अदरवाइज सेट ऑन नहीं होगा। तो यूवी ग्लू साफ़ कर लिए हैं हमने, थोड़ा सा फ्लक्स लगा करके पावर आईसी यहाँ पर फिक्स कर लेते हैं और पावर फिक्स करके चेक करेंगे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो ध्यान से रखना है। देख सकते हैं नीचे एक बार कूल टेस्टिंग भी कर लेते हैं, कोई जीआर नहीं आना चाहिए या बीप नहीं आनी चाहिए यहाँ पर ऊपर वाली ट्रैक में, क्योंकि आईसी अभी फिक्स नहीं है तो इसलिए कहीं भी वहाँ पर जीआर नहीं आना चाहिए। आईसी फिक्स होने के बाद ही जीआर आना चाहिए। तो चलिए पावर लगा लेते हैं। वीडियो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में है क्योंकि पावर पर ही काम करना है। तो यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूँ, ये देख सकते हैं जीआर आ रहा है तीन सौ के आसपास। थोड़ा कनेक्टर साफ़ कर लेते हैं, हीट की वजह से प्लास्टिक बाहर निकल चुकी थी ये, क्योंकि हमने शील्ड निकाली थी। तो चलिए अभी थोड़ा सा पीसीबी कूल हो जाता है, कनेक्टर अच्छे से साफ़ कर लेते हैं और पीसीबी कूल होने के बाद पीसीबी को फोल्डर में फिक्स कर लेते हैं और फिक्स करके चेक करेंगे क्या हमारा हैंडसेट ऑन हुआ या नहीं। बैटरी में चार्ज होनी चाहिए। पहले ये जो डेड कंडीशन में आया अभी, तो यहाँ पे फ्लक्स जो है और बैटरी जो है वो अच्छे से कनेक्ट होनी चाहिए फ्रेंड्स, अदरवाइज़ लोगो वगैरह कुछ नहीं आएगा। जैसे यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है अभी, तो एक बार निकाल करके अच्छे से फिर से फिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा पेशेंस रखना है आपको, थोड़ा सा बोर्ड भी गर्म है, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। और तो चार्जिंग बिल्कुल ज़ीरो परसेंट रहती है इमीडिएटली, या फिर बैटरी सही से नहीं लगती है आपकी, तो ये लोगो वगैरह कुछ नहीं आएगा। ये देख सकते हैं जैसे मैंने बैटरी निकाल के लगाया, लाइव आप देख सकते हैं, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। तो आपको इमीडिएटली फिर से पावर नहीं खोलना है। ये देख सकते हैं बैटरी वापस से निकाल के लगाने के बाद 62% यहाँ पर शो कर रहा है, ग्राफिक और लाइट दोनों आ चुके हैं। तो चलिए ऑन ऑफ की को ट्वीज़र से ऑन कर लेते हैं। चार्जिंग तो है 62%, चार्जर लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ पर ट्वीज़र से ऑन कर लेते हैं, क्योंकि पावर की का पत्ता हमारे पास नहीं लाए हैं कस्टमर। तो हैंडसेट को ऑन करेंगे। थोड़ा सा डिस्प्ले ऐसा आ रहा है, तो एक बार डिस्प्ले सही से नहीं लगा है इसका, जैसे मैंने पहले भी बताया आपको, डिस्प्ले सही से लगा लेते हैं, पावर की का पत्ता भी सही से लगा लेते हैं और ऑन करेंगे सेट को। और जैसे ही वाइब्रेट होता है ये तो पलटा लेंगे सेट को। यहाँ पे देख सकते हैं सैमसंग गैलेक्सी ए बारह यहाँ पे आ चुका है और हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। ये कस्टमर्स के सेट होते हैं फ्रेंड्स, लाइव रिपेयर किया जाते हैं। आपने देखा पूरा शील्ड पैक पीस हमारे पास आया, कैसे हमने स्टेप बाय स्टेप इसको वर्क किया। अगर नॉलेज है तो सेम सेक्शन पे जाकर आप काम करेंगे, अगर प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो सीपीयू खोल देंगे, सीपीयू रिवॉल्व कर देंगे, फ्लैशिंग कर देंगे, कुछ भी आप कर सकते हो। तो पर्टिकुलर मॉडल के हिसाब से भी आपको कभी-कभार काम करना पड़ सकता है। तो ये अगर आप सीखना चाहते हैं अच्छे से, ऑफलाइन सीखना चाहते हैं तो हमसे ट्रेनिंग ले सकते हैं, हैंड स्किल सारा चीज़ आपको कराएंगे। ऑनलाइन में आपको बहुत अच्छा फॉल्ट फाइंडिंग का कोर्स है हमारा, 6 मंथ का वीडियो कोर्स है, ज्वाइन कर सकते हैं आप। डिस्प्ले पे नंबर दिया गया है, ये देख सकते हैं हमारा हैंडसेट पूरी तरीके से ऑन हो चुका है और हमारा जो नंबर है seven zero seven five two three five one seven three. Video अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you very much friends.